Hello and welcome back to channel Masan guys, मेरा नाम है Ashish Gaikwad और स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज का वीडियो बड़ा ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, बड़ा ही हेल्पफुल होने वाला है। I believe कि अगर आप सोच रहे हो कि सबसे बेस्ट Nursing के बाद क्या रहेगा, गवर्नमेंट जॉब पाना रहेगा या फिर अब्रॉड के लिए प्रिपेयर करे एंड अब्रॉड जाए वही सेटल हो, वो बेस्ट रहेगा, क्या लगता है? तो इसी का क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का, इसका क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर हम इस वीडियो में ढूंढेंगे। हम ट्राई करेंगे कुछ पैरामीटर्स को लेके और कंपेयर करेंगे क्या बेस्ट रहेगा, गवर्नमेंट या फिर अब्रॉड। जब हम बात करते हैं जॉब की, तो गवर्नमेंट जॉब की, तो गवर्नमेंट जॉब में क्या होता है कि आपको एक एग्जाम देनी पड़ती है। क्या करना पड़ता है, आपको एक एग्जाम देनी पड़ती है, उस एग्जाम को पास करना पड़ता है, फिर काउंसलिंग होती है एंड उस बेसिस पे आपके मेरिट के अनुसार आपको गवर्नमेंट में जॉब मिलता है। वहीं पर अगर हम देखें अब्रॉड में, तो आपको आईएल्स जैसे एग्जाम होती है। अगर हम बात करें अब्रॉड की तो I E L T S IELTS exam होती है, ओ ई टी एग्जाम होती है, इसके बाद भी जैसे एनक्लेक्स एग्जाम भी होती है, एनक्लेक्स आर एन की एग्जाम भी होती है, उसके बाद ऑस्की जैसी एग्जाम भी होती है, राइट, पी टी ई टोफेल, ये एग्जाम्स होते हैं। तो अब्रॉड जॉब के लिए भी आपको एग्जाम देने पड़ेगी और एग्जाम के बाद आप अप्लाई करते हो। यहाँ पे एक डिफरेंस ये है, अगर हम बात करते हैं गवर्नमेंट की, तो गवर्नमेंट में क्या है ना कि आपको स्पेंड नहीं करता, करना पड़ता। यहाँ पे इसके लिए आपको स्पेंड नहीं करना पड़ता। अगर स्पेंड करे तो उसमें क्या रहेगा, फीस, जो कि एग्जाम की फीस रहेगी, राइट, एग्जाम की फीस रहेगी जो कि अब्रॉड में भी है, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे फीस कितनी रहेगी, तीन, जो एम्स में है ओपन के लिए थ्री थाउजेंड तक है, तो थ्री थाउजेंड तक यहाँ पे फीस रहेगी। वहीं पर अगर हम यहाँ पे बात करें थर्टीन थाउजेंड, फोर्टीन थाउजेंड से लेके ओ ई टी जो मतलब थर्टी थाउजेंड तक, थर्टीन, तेरह से लेके तीस हज़ार तक यहाँ पे एग्जाम की फीस रहेगी, ठीक है। यहाँ पे क्या है, अगर आप एग्जाम पास कर लेते हो और वो जो आना जाना ट्रैवल है वो लाइक ट्रैवलिंग में आपको कुछ खर्चा होगा। देखो मैं जब कोई कंपैरिजन करना है ना तो मैं बहुत डिटेल में जाके कंपैरिजन करता हूँ, ठीक है, तो इसलिए ध्यान से देखो, मैं इतना बेसिक छोटे से छोटी बात बता रहा हूँ, राइट। तो ट्रैवलिंग में आपका जाएगा लाइक लेट्स कंसिडर फाइव थाउजेंड, इतना नहीं जाता है एग्जाम सेंटर, इतना भी दूर आप नहीं चूज करते और इतना भी दूर आपको मिलता नहीं है। यहाँ पे ट्रैवलिंग मतलब एग्जाम सेंटर्स जो है ना गवर्नमेंट एग्जाम में आपके करीबी एग्जाम सेंटर्स मिलते हैं। वहीं पर आईएल्स में अगर आप जाओ तो आपको बड़े सिटीज में ही जाना पड़ता है, तो हो सकता है आपके लिए करीब हो, हो सकता है आपको ज्यादा है, तो वो एक है। अब यहाँ पे ट्रैवलिंग सिर्फ एग्जाम के लिए ही नहीं है, ट्रैवलिंग एग्जाम के लिए तो है ही है, लेकिन जॉब के लिए सेटल करने के लिए भी ट्रैवलिंग है जो कि बहुत ज़्यादा है। वो हम यहाँ पर देखें तो जॉब के लिए आपको ट्रैवल करना है तो अगर स्टेट गवर्नमेंट है तो स्टेट में ही है, अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट में जॉब आपको मिलता है तो वो आपका स्टेट छोड़ के आपको बाहर जाना पड़ेगा। ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे कितना खर्चा होगा, इसमें हम थोड़ा सा एकदम एकदम एक्सट्रीम सोच रहे हैं, टेन थाउजेंड आपका खर्चा लग सकता है। बाय प्लेन भी अगर आप जाओ तो मैक्सिमम टेन थाउजेंड तक आपका खर्चा हो सकता है जाने के लिए, वहां पे लोकेट होने के लिए या फिर पोस्ट करने के लिए। वहीं पर अगर हम यहाँ पे अब्रॉड की बात करें तो हंड्रेड के तो आप मान के ही चलो, मतलब वन लैक्स, एक लाख रुपया तो भी आपको लगेगा ही लगेगा। और वही आप ऑस्ट्रेलिया, कनाडा जैसे कंट्रीज में, यूएस जैसे कंट्रीज में जाने की कोशिश करोगे तो इससे भी ज़्यादा महंगा पड़ेगा, ठीक है। हालांकि एजेंसीज वगैरह, अगर वो बीच में एजेंसीज वगैरह के थ्रू आप जाते हो तो और भी महंगा पड़ेगा। आप खुद से भी जाते हो, वीज़ा प्रोसेस करना, वो प्रोसेस करना, तो उसमें टाइम लगेगा। यहाँ पे एलिजिबिलिटी आपके जो लाइक क्या बोलते हैं उसको, registration, sorry registration, registration number, आपका डिग्री सर्टिफिकेट, ये वो सेम यहीं पर भी है, लेकिन यहाँ पे आपको वीज़ा चाहिए जो कि यहाँ पे नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं है। अब एक सबसे बड़ा क्वेश्चन होता है सिक्योरिटी, जॉब सिक्योरिटी होना। तो ये गवर्नमेंट में भी, गवर्नमेंट जॉब में अगर आप हो, इंडिया में ही जॉब करते हो तो जॉब सिक्योरिटी यहाँ पर भी है, वही चीज़ यहाँ पे है। कुछ पॉलिसीज, कुछ स्कीम्स, इंश्योरेंसेस की अगर हम बात करें तो वो गवर्नमेंट जॉब में भी है और अब्रॉड जॉब्स में भी मिलेंगे। फैमिलीज, फैमिलीज की अगर हम बात करें, चलो फैमिलीज को थोड़ी देर के लिए हम होल्ड पे रखते हैं। अगर हम बात करें क्वार्टर्स, क्वार्टर्स की अगर हम बात करें तो गवर्नमेंट जॉब में आपको मिलते हैं और कुछ कंट्रीज में आपको डेफिनेटली मिलते हैं। अगर आप कुछ कंट्रीज ऐसे हैं जैसे आपने हमारे इंटरव्यूज देखे होंगे अब्रॉड जॉब के रिगार्डिंग, हमारे मधु भाई है, अलीशा के साथ, मोनालिसा के साथ, हमारे सचिन भाई के साथ जो भी हमने इंटरव्यूज किए हैं, सीमा कुंदू मैम जी के साथ भी हमने इंटरव्यू किया था, तो जितने भी हमने वीडियोस बनाए हैं तो उसमें आपने देखा होगा कि कम से कम ऐसे कुछ कंट्रीज है जहां पे कम से कम तीन महीनों के लिए आपको उनकी तरफ से चीजें प्रोवाइड की जाते हैं। अब ये जो ट्रैवल एक्सपेंस वगैरह है तो क-, कुछ कंट्रीज में जो आपका खर्चा हुआ है आने जाने में, जो एयर फेयर होता है, वो सब कुछ प्रोवाइड किया जाता है। तो हाँ, बट आपको इनिशियली ये देना पड़ेगा। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि इतना खर्चा करना पड़ेगा, नहीं, मैं कोई निगेटिव और ये नहीं, मैं जो है फैक्ट आपके सामने रखने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो वो है। हालांकि यहाँ पे आपका जो भी खर्चा होगा ना गवर्नमेंट में, वो आपको मिलने नहीं वाला है, जो जैसा है वैसा है आपको पे करना है। बाद में फिर यहाँ पे जब आप जॉब करने लगते हो फिर travel H A T A D A वो सब कुछ आपका स्टार्ट होता है, जो कि यहाँ पर भी आपको मिल जाएगा। अब सैलरी की अगर हम बात करें, मैक्सिमम सैलरी, जो बेसिक सैलरी की अगर हम बात करें वो थर्टी फाइव थाउजेंड, मतलब ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के ऊपर आपको गवर्नमेंट में मिलेगी।
सैलरी यहाँ पे तुरंत जो आप, आप ज्वाइन करते हो ना, लैक्स में सैलरी नहीं मिलेगी। तुरंत अगर आप ज्वाइन करते हो तो लाखों रुपए की सैलरी आपको तुरंत गवर्नमेंट जॉब में इंडिया में, चाहे सेंट्रल में करो या फिर यहाँ पे करो, एक लाख रुपए से ज़्यादा आपको सैलरी स्टार्टिंग में नहीं मिलेगी। हालांकि विद एक्सपीरियंस और सीनियरिटी के साथ आपकी सैलरी आगे बढ़ेगी, एक लाख से भी ज़्यादा आपकी सैलरी हो सकती है, होती है। वहीं पर हम अब्रॉड की बात करें तो यहाँ पे लाखों में ही सैलरी है। कम से कम आप मान के चलो हमारे डेढ़ लाख रुपया कम से कम सैलरी वहां से स्टार्ट होगी। But at the same time cost of living की अगर हम बात करें तो जो यहाँ पे और यहाँ पे मोस्ट ऑफ द टाइम अगर आप डीएचएस जैसे मतलब रूरल एरियाज में अगर आप पोस्टेड होते हो तो वहां पे कॉस्ट ऑफ लिविंग उतनी हाई नहीं है, ठीक है, आपके लिए काफी अफोर्डेबल है। वहीं पर अगर हम अब्रॉड की बात करें तो वहाँ कॉस्ट ऑफ लिविंग ज्यादा है, एक्सपेंसेस ज्यादा है। इवन यहाँ पे आपको टैक्सेस पे करने पड़ते हैं, अब्रॉड में आपको टैक्सेस पे करने पड़ते हैं एंड उसके बाद जो आता है जो मिलता है वो आपके हाथ में रहेगा। यहाँ पर भी टैक्सेस मिल पे करने पड़ते हैं जो कि आपके मतलब टीडीएस कटता है एंड वही से टैक्स है। यहाँ पे आईटीआर वगैरह आपको फाइल करना पड़ता है, वहीं पे आपको जहाँ पे जिस कंट्री में आप जॉब कर रहे हो अब्रॉड तो उस पर्टिकुलर कंट्री के जो भी रूल्स रेगुलेशंस रहेंगे अकॉर्डिंगली आपको वहाँ पे टैक्सेस पे करने पड़ते हैं। जैसे जर्मनी में आप, आप हो तो जर्मनी के टैक्सेस अलग है। अब देखो अगर आप पर्टिकुलर कंट्रीज के बारे में जानना चाहते हो तो जर्मनी के लिए मैं आपको बोलूँगा सोनी बिस्ट के साथ हमने इंटरव्यू किया था, उनसे कॉन्टैक्ट करिए। यूके के लिए या फिर सबके लिए अगर आपको चाहिए मधु भाऊ से कांटेक्ट करिए, अलीशा से कांटेक्ट करिए, इन तीनों से आप कांटेक्ट कर सकते हो, या फिर सचिन भाई से आप कांटेक्ट करिए ऑस्ट्रेलिया के लिए, पूरा डिटेल इन्फॉर्मेशन वो आपको बता देंगे। तो इनसे आप कांटेक्ट कर सकते हो, सारे इन्फॉर्मेशन आपको वो दे देंगे। हम भी ट्राई करेंगे हमारे वेबसाइट पे इसके रिलेटेड जो भी डिटेल इन्फॉर्मेशन है वो अवेलेबल करवाएं, ठीक है। तो ये दोनों कंपैरिजन है। अब आप बोलोगे सर आप खुद गवर्नमेंट जॉब कर रहे हो और आप अब्रॉड के लिए मतलब अब्रॉड के बारे में, या फिर मैंने कई वीडियोस में पूछ मतलब कई लाइव सेशंस में मुझे पूछा गया है कि आप क्या करोगे। देखो क्या है, अगर आपको गवर्नमेंट जॉब मिलता है तो मैं आपको बोलूंगा कि आप उसका कुछ एक्सपीरियंस लो गवर्नमेंट में जॉब में, मतलब इंडिया में काम करने का, क्लिनिकल्स का एक्सपीरियंस लो, थोड़ा स्टैंडर्ड एक्सपीरियंस लो, चाहे प्राइवेट में हो या फिर गवर्नमेंट में। क्लिनिकल गवर्नमेंट मिलता है तो ठीक है, गवर्नमेंट में आपको काफ़ी एक्सपीरियंस मिलेगा क्लिनिकल्स में, तो बट मेक श्योर कि आप स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स फॉलो करो, एसओपीज फॉलो करो, ताकि जो एडवांस्ड अगर आपकी सोच है आगे जाके मुझे अब्रॉड जाना है, वहां पे जॉब करना है, तो उसके मैच करें आप जो एफिशिएंसी है काम की, विथ सेफ एनवायरनमेंट, पेशेंट को केयर देना and with providing at the same time सेफ एनवायरनमेंट में आपकी केयर प्रोवाइड करना पेशेंट को, तो वो अब्रॉड में बाहर के देशों में उसकी वो प्रायोरिटी लिस्ट पे है सेफ एनवायरनमेंट पेशेंट को, ठीक है, तो वो बहुत ज़रूरी है। अब आपके सामने हमने इन डिटेल जो चीज़ें कंपेयर करनी थी वो करी है। एक चीज़ जो हमने यहाँ पे होल्ड पे रखी थी फैमिलीज, तो यहाँ पे ये तो आपका होगा, गवर्नमेंट कोई भी इंटरफेयर नहीं करती है कि आप फैमिलीज को नहीं लेके आ सकते, नहीं, आप चाहो फैमिलीज को लेके आ सकते हो, आप नहीं चाहते तो नहीं, क्वार्टर्स वगैरह तो अवेलेबल होते हैं, ये आपकी चॉइस रहेगी, आप फैमिली के साथ रहो या फिर अकेले रहो, आ, मतलब डिपेंड्स हर एक डिपार्टमेंट में, डिपार्टमेंट की क्या बोल रहा हूँ, हर एक जहाँ पे आप रिक्रूटेड होते हो उसके उनके रूल्स एंड रेगुलेशन के द्वारा, बट मोस्टली आपको यहाँ पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होता है, फैमिली के साथ भी रह सकते हो। वहीं पर अगर हम यहाँ पे अब्रॉड में बात करें, अगर आप फैमिलीज के साथ रहना चाहते हो तो कई रूल्स और रेगुलेशंस है, फैमिली सिर्फ विजिट कर सकती है। अगर आप चाहते हो कि वही सेटल हो तो उसके लिए भी कई सारे रेगुलेशंस है, वो अगर आप टिक करते हो सब कुछ या फिर वो चीज़ें रूल्स में बैठते हैं तो ही वो पॉसिबल होगी, लेकिन इतने इजीली फैमिलीज वहाँ पे सेटल नहीं कर पाते हैं। तो प्रोज भी है कॉन्स भी है दोनों चीज़ों के, गवर्नमेंट जॉब के भी अब्रॉड जॉब के। गवर्नमेंट में सैलरी आपको उतनी लाइक शुरू में जैसे डीएमईआर है तो फिफ्टी एट फिफ्टी सिक्स इसके बीच में आपको इन हैंड सैलरी मिलेगी। वहीं पर आप देखो 1.5 लाख तक आपको सैलरी होती है, फिर उसमें कुछ टैक्सेस वगैरह भी कट जाएंगे, right. But again cost of living आपका हर एक चीज लाइक आपको क्या चाहिए वो आपके ऊपर डिपेंड है। अब्रॉड कंट्रीज में भी कंट्री वाइज जो कॉस्ट ऑफ लिविंग है वो डिफर करेगी। सो, अभी आपका जो क्वेश्चन होता है कि क्या बेटर है, देखो आप जब भी जैसे कि अभी अभी पास आउट किया है तो सबसे पहले मैं बोलूंगा कि आप पहले गवर्नमेंट जॉब के लिए ट्राई करो। और गवर्नमेंट जॉब के लिए इसलिए ट्राई करना है कि जो फाइनेंस आपको चाहिए होता है यहाँ पे, हालांकि आप बाद में जाके मेकअप कर सकते हो, लेकिन फिर भी उसके पहले फाइनेंस और आप एक ऐसे स्टेज पे बन जाओ कि ठीक है आप ट्राई कर सकते हो, गवर्नमेंट जॉब से भी ज़्यादा ऊपर आप जा सकते हो। तो उसके लिए मैं आपको बोलूँगा फिर आप आफ्टर दिस आप ये ट्राई करो एक स्टेप बाय स्टेप। अगर आप डायरेक्टली bsc nursing के बाद अगर आपके पास वो कैपेसिटी है कि मैं डायरेक्टली कर सकता हूँ ट्राई, तो यस उसमें भी कोई बुरा बुरी बात नहीं है, आप डायरेक्टली आईएल्ट्स ओईटी एग्जाम दे सकते हो एंड अब्रॉड में जो कंट्री आपको पसंद आती है उस कंट्री में जाके आप जॉब कर सकते हो। सो बेसिक जो पैरामीटर्स होते हैं वो सारे पैरामीटर्स हमने बताए, चाहे वो इंश्योरेंस हो, चाहे वो टैक्सेस हो, चाहे वो आपकी जॉब सिक्योरिटी हो या फिर करियर प्रोग्रेशन। करियर प्रोग्रेशन दोनों में भी आपको मिलेगा, जैसे कि कार्स होते हैं, बैंड्स होते हैं अब्रॉड में, वैसे ही हमारे पास पोस्ट होते हैं, तो पोस्ट में यहाँ पे करियर में प्रोग्रेशन आपको अप्रेजल मिलता है, आपका प्रमोशंस होते रहते हैं दोनों ही जगह, ठीक है।
एंड हाँ, कुछ लोगों का होता है कि अब्रॉड में जाएंगे, दो चार साल रहेंगे, वहाँ पे भरपूर पैसा कमाएंगे और फिर से इंडिया में आएंगे, तो वो भी इतना ईजी नहीं है, ठीक है। जो कि जैसे कि आप गवर्नमेंट में जा रहे हो, खूब पैसा कमाए फिर बाद में जाए, ऐसा कुछ आपके लिए पॉसिबल है। अब्रॉड में है, इम्पॉसिबल नहीं है, कर सकते हो, बट उसके लिए भी फिर आपको काफ़ी रूल्स और रेगुलेशंस के बाद ये चीज़ें पॉसिबल है, लेकिन इम्पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं है। So that's it. I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। जो क्वेश्चन हम लेके आए थे अब्रॉड और गवर्नमेंट कौन सा बेटर है, तो सारा मैंने आपके सामने रखा है। अब ये आपको डिसाइड करना है कि आपके लिए क्या बेस्ट है। फॉर एग्जाम्पल अगर मेरे बात करूँ तो मुझे बहुत क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि सर अब्रॉड आप क्यों नहीं जाते, क्यों नहीं जाते हैं। तो मेरा हमेशा से उनको ये, इवन जब मैंने सी एच ओ भी ज्वाइन किया था ट्वेंटी ट्वेंटी में, उस टाइम भी क्वेश्चन पूछे जाते थे कि आप क्यों अब्रॉड ट्राई नहीं करते, क्योंकि उस टाइम पे हम ज़्यादातर अब्रॉड के काफ़ी वीडियोस हमने बनाए थे। तो मेरा हमेशा से प्लान क्लियर है कि मुझे चीज़ें स्टेप बाय स्टेप करनी है। तो जैसे मैंने पहले प्राइवेट जॉब किया, फिर उसके बाद फिर सी एच ओ, फिर उसके बाद अब हम डी एम ई आर कर रहे हैं। तो ये स्टेप बाय स्टेप हम चल रहे हैं, प्राइवेट जॉब, फिर कॉन्ट्रेक्चुअल जॉब, अब परमानेंट जॉब, फिर आगे चीज़ें हम करेंगे, ठीक है। तो वो मेरा प्लान काफ़ी क्लियर है। सो, आपका अगर प्लान क्लियर है कि नहीं मुझे ये कुछ करना नहीं, मुझे डायरेक्ट बाहर जाना है, तो आप वो करिए। अगर आपका प्लान कुछ अलग है तो वो करिए। आपका प्लान, आपका पैशन फॉलो करो। बट यहाँ से इस वीडियो के थ्रू जस्ट हमने कुछ चीज़ें आपको हेल्प करने के लिए बताई है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। आपके डाउट्स आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। अगर आप मुझसे बात करना चाहते हो तो आप हमारा कंसल्टेशन भी ले सकते हो। डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक्स आपको मिल जाएगी। एंड आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करिए, वहां पे डीएम करके आप आपके डाउट्स भी पूछ सकते हो। मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए शालोम, शांति और सलाम। Bye bye guys.